दोस्तों, बिना किसी केमिकल के अपने प्लांट्स पर जब ढेर सारे फूल आते हैं तो बहुत ही अच्छा लगता है। आज मैं एक ऐसा आपको fertilizer, pesticide बताऊंगी जो दोनों काम करेगा और घर पे आसानी से हम इसको बना सकते हैं। जितने भी फूल वाले पौधे हैं, किसी भी केमिकल की ज़रूरत नहीं है। सब्जी वाले जितने भी प्लांट्स हैं, किसी पर ज़रूरत नहीं है। आप बिल्कुल बिल्कुल ऑर्गेनिक तरीके से भी बहुत ही बढ़िया तरह से गार्डनिंग कर सकते हैं। और मेरा तो ये पूरा अनुभव है, मैंने तो आज तक कभी किसी केमिकल का इस्तेमाल अपने गार्डन में किया ही नहीं है। और जितने भी अब मैं अपने फार्म पर भी जो भी चीज़ें उगा रही हूँ, बिल्कुल पूरी तरह ऑर्गेनिक है, उसमें कुछ भी नहीं हमने डाला और बहुत ही बढ़िया। बस थोड़ा सा ध्यान देना है, टाइम टू टाइम अपने घर पे बना के चीज़ों से स्प्रे करना है और अपना vermicompost इस्तेमाल करना है जो हम कर रहे हैं। बस अच्छी खाद है, उसमें सब कुछ है। दोस्तों, सबसे बड़ी बात यही रहती है कि आजकल प्योर खाद भी कहीं मिलती नहीं है, जिससे अच्छा रिज़ल्ट नहीं मिलता है। जब अच्छी खाद हमारे पौधों को मिलती है तो सारे पोषक तत्व उसमें रहते हैं। गोबर के अंदर सब कुछ, सारे पोषक तत्व होते हैं। अगर अच्छे से खाद बन जाए तो बहुत ही बढ़िया खाद होती है। पहले इसी से खेती हुआ करती थी और गोबर की खाद आजकल कहीं मिलती नहीं है प्योर। सबसे मेन चीज़ यही है क्योंकि गोबर की खाद को बनने में ढाई से तीन साल लगते हैं और इतना टाइम आजकल किसी के पास भी नहीं है। गांव में ही मैं रही हूँ और मैं गांव से ही बिलोंग करती हूँ, तो मुझे पता है कि आजकल इतने दिन तक बहुत ही कम गोबर की खाद को रखते हैं, कच्ची ही खेतों में भी डाल देते हैं, तो उसका वो रिज़ल्ट नहीं मिलता है। गोबर की खाद को केंचुए के द्वारा जब उसको तैयार करते हैं तो वो पूरी तरह से खाद बन के तैयार होती है। केंचुए उसको पूरी तरह से खा लेते हैं और फिर खाद बनाते हैं। तो ये तीन चार महीने का प्रोसेस है और इसमें बहुत ही बढ़िया और बहुत ही उससे कई गुना पावरफुल खाद बन के तैयार होती है। वो गोबर की खाद ही है, लेकिन उसको केंचुए द्वारा तैयार करके vermicompost बनता है। तो vermicompost बहुत ही बेहतर खाद है और बहुत ही बढ़िया है। अगर हम एक खाद ऐसी रखें जो अपने प्लांट्स के लिए, जिसको हम 20 से 25 दिन में डालते रहें और बीच-बीच में हम लिक्विड fertilizer अपने प्लांट्स को देते रहें, तो चाहे गुलाब हो या कोई भी winter flowering plant, बहुत ही बढ़िया तरह से चलेंगे। आप पहले मिट्टी में मिला लो अच्छी खाद, फिर उसके बाद 25 दिन में 20 दिन में थोड़ा-थोड़ा एक एक मुट्ठी गुड़ाई करके हल्की सी या फिर बिना गुड़ाई करे भी आप ऐसे ही डाल दो और बीच-बीच में आप थोड़ा सा लिक्विड fertilizer यूज़ कर सकते हो, ऑनियन पील कर सकते हो, बनाना पील कर सकते हो, मस्टर्ड केक कर सकते हो, सीविड fertilizer कर सकते हो। ये सारे ऑर्गेनिक fertilizer हैं, तो इनको हम बीच-बीच में इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे हमें भी तरह-तरह के खाने का मन करता है तो बीच-बीच में प्लांट्स को भी हम थोड़ा-थोड़ा अलग-अलग तरह की चीज़ें देते रहें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। अभी आप देखो इसके थोड़ा सा गुलाब के पत्ते मुड़े मुड़े से हो रहे हैं, तो स्प्रे करने का ये फ़ायदा होता है। और या तो नीम की पत्तियों से, नीम ऑयल से कर दो, या फिर अपने कोई भी चीज़ें घर पे बना के उससे आप स्प्रे करें, तो ये सब चीज़ें जो हैं बहुत ही जल्दी ठीक हो जाती है। अब ऑर्गेनिक में हमें ये स्प्रे लगातार तीन चार दिन करनी पड़ेगी, तब हमें अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। ऐसा नहीं है कि एक बार कर दी तो फिर बहुत दिन तक ज़रूरत नहीं है।
तो देखिए, आज जो मैं pesticide और fertilizer बना रही हूँ वो लहसुन और प्याज के छिलकों से बना रही हूँ। लहसुन प्याज के छिलके सभी के घरों में होते हैं और रोज़ निकलते हैं, तो इनको आप स्टोर करके और तीन चार दिन के लिए पानी भर के रख दीजिए। तो आप इसको 24 घंटे बाद भी इस्तेमाल कर सकते हैं, वो थोड़ा सा कम पावरफुल होगा, लेकिन अगर आप तीन चार दिन इसको रखते हैं और बीच बीच में इसको चलाते रहेंगे तो ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग fertilizer बन जाता है और इसमें बहुत सारे पोषक तत्व होते हैं। एक तो हम स्प्रे करेंगे तो पौधों की पत्तियों के लिए बहुत अच्छा है, दूसरा fertilizer भी ये बहुत ही बढ़िया है। जब भी आप इसको मिट्टी में दें तो थोड़ा सा ये ध्यान रखें कि मिट्टी में दो तीन दिन पानी देना बंद कर दें। अभी जैसे अब थोड़ा ठंड भी आ गई है तो मिट्टी थोड़ा सूख सी जाएगी, उसके बाद आप ये fertilizer इस्तेमाल करें। लिक्विड fertilizer है तो पानी इनके सहारे लग ही जाता है, तो आपको अलग से देने की ज़रूरत नहीं है। तो अभी मैं इसको पहले छान लेती हूँ और छान के पहले आपको स्प्रे करना बताती हूँ कितना डालना है, उसके बाद हम मिट्टी में देंगे। बहुत ही बढ़िया रिजल्ट है दोस्तों, इसके बहुत ही बढ़िया चीज़ है ये। इसमें बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो हमारे प्लांट्स को चाहिए। तो बिल्कुल आप इसका इस्तेमाल करिए बीच बीच में अपने प्लांट्स में और अपने प्लांट्स को अलग अलग तरह तरह की चीज़ें देने की कोशिश कीजिए। देखिए, एक चीज़ तो ऐसी होनी चाहिए जो हमें देनी ही है, जैसे कि चाहे रोटी हो या चावल, वो तो सबको खाते ही हैं, वो तो मेन चीज़ है। उसके अलावा जो हम चीज़ें खाते हैं वो चीज़ें भी थोड़ा ज़रूरी होती है स्वाद के लिए। तो इसी तरह से एक खाद तो आपको अच्छी ऐसी रखनी है जो अपने प्लांट्स को मेन देनी है, जो उसको बहुत ही ज़रूरी है। अगर उसको और चीज़ें ना भी मिलें तो वो तो उससे उसका काम हो जाएगा और बहुत ही बढ़िया उसी से वो चलता रहेगा। लेकिन बीच बीच में थोड़ा सा उसको अलग अलग तरह की चीज़ें दें ताकि प्लांट हमारा बहुत ही हेल्दी रहे और बढ़िया तरह से ग्रो करे, बढ़िया फूल आए। देखिए, इसका कलर हल्का हल्का सा ऑरेंज सा हो गया है, क्योंकि लाल प्याज होती है तो लाल इसका कलर हो जाता है, खाली प्याज के छिलके होते हैं तो, लेकिन इसमें लहसुन के भी छिलके हैं जिसकी वजह से इसका कलर जो है वो थोड़ा ऑरेंज है। तो जब हम स्प्रे करेंगे तो जितना हम इस, इसको, इस लिक्विड को लेंगे उससे दो गुना पानी हम उसमें मिक्स करेंगे और अपने प्लांट्स पर स्प्रे करेंगे। हमने चार से पाँच दिन रखा है तो स्ट्रॉन्ग है, इसलिए इसमें दुगना पानी मिला के आप स्प्रे करिए पत्तियों पर, अपने सभी प्लांट्स पर, इसका बहुत ही बढ़िया रिजल्ट मिलेगा। और ये स्प्रे बोतल जो है काम चला हुआ है, क्योंकि मेरी जो स्प्रे बोतल है वो ख़राब हो गई है। आप इस तरह की स्प्रे बोतल से भी काम चला सकते हैं बीच बीच में। तो ये क्लीनिंग वाली है जो अच्छा काम कर देती है, अभी फ़िलहाल मेरी ख़राब हो रही है तो इसलिए इसको मैं यूज़ कर रही हूँ। तो देखिए, गुलाब का पौधा जो हमारे पत्तियाँ थोड़ी सी ऐसी हो रही हैं तो इस पर भी मैं अच्छे से स्प्रे करूँगी और कलियों पर अच्छे से स्प्रे कर दें, बस फूलों पर ना करें, फूलों को थोड़ा बचा के आप पत्तियों पर, कलियों पर स्प्रे कर सकते हैं इससे। गुलाब इस समय पर बहुत ही अच्छे से ग्रोथ कर रहे हैं, कलियाँ भी बहुत अच्छी आ रही हैं। गुलदाउदी पर भी इसी तरह पत्तियों पर और नीचे नीचे कलियों पर मैं स्प्रे करूँगी फूलों को बचा के। फूलों पे स्प्रे नहीं करना, फूलों को बचा के ध्यान से स्प्रे करें। इस पर भी बहुत कीड़ा भी लग जाता है और नीचे से हमारी पत्तियाँ ख़राब होने लगती हैं, तो नीचे नीचे आप स्प्रे करिए इस तरह से ताकि इसकी पत्तियों पर स्प्रे हो जाए।
अभी मैं आपको अपना एक पौधा दिखाती हूँ। देखिए, गुड़हल का पौधा है, लाल वाला गुड़हल है, बहुत ही सुंदर वैरायटी है। इसका जो मदर प्लांट है वो ख़राब हो गया। मैंने जब बारिश हो रही थी उस समय पर बहुत ही छोटी सी कटिंग उसकी काट के लगा दी थी। वो कटिंग देखिए चल गई है और अभी ये पूरा पौधा बन गया है। तो इसका जो वो प्लांट था मेन वो तो ख़राब हो गया। कटिंग लगाने का ये फ़ायदा होता है और हमारे पास उसका ये पौधा बच गया है। तो ये बहुत ही सुंदर फूल वाला पौधा है, बहुत ही लाल रंग के बहुत अच्छे फूल आते हैं इस पर। और अभी तो ये काफ़ी बड़ा हो गया है। देखिए बरसात से अभी तक इसकी ग्रोथ देखिए कितनी अच्छी हुई है। और मैंने बहुत ही छोटी सी कटिंग लगाई थी, बिल्कुल मुश्किल से पाँच इंच की भी कटिंग नहीं थी और कितने अच्छे से इसकी ग्रोथ हुई है। तो हमें कटिंग खूब लगानी चाहिए और बरसात में तो खासकर गुड़हल वगैरह की ढेरों कटिंग लगा के हम बहुत सारे पौधे बना सकते हैं। तो मुझे बड़ा अच्छा लगता है इसको देखकर। तो देखिए दोस्तों, इस पर भी मैं स्प्रे कर दूंगी अच्छे से और इसके बाद मैं गेंदे पर भी स्प्रे करूंगी। गेंदों पर भी नीचे नीचे पत्तियों पर, कलियों पर स्प्रे कर सकते हैं फूलों को बचाते हुए। तो गेंदे के प्लांट की पत्तियां बहुत ज़्यादा हेल्दी रहेंगी और बढ़िया चलती रहेंगी। ये देखिए डेज़ी के प्लांट है, मैंने बीज से ग्रो किए हैं, कितने सारे ग्रो हो गए। अगर मैं इनको अलग अलग करूँगी ना तो हज़ारों पौधे हैं। हर एक गमले में, तीन चार गमलों में मैंने डाले थे बीज, सभी में ऐसी तरह से भर भर के ग्रो हुए हैं। तो अभी मैं इन पे भी स्प्रे कर दूँगी। छोटे वाले जो प्लांट होते हैं जो बीज से ग्रो करते हैं उन पे भी हम स्प्रे कर सकते हैं। तो इनको भी अलग करके मुझे लगाना है। अभी हम देखिए इसका मिट्टी में देने के लिए fertilizer तैयार करते हैं। मिट्टी में देने के लिए मैंने इसमें तीन से चार गुना पानी मिक्स कर लिया। जितना भी ये है उससे तीन गुना पानी आप ज़रूर लीजिए और फिर अपने प्लांट्स को दे दीजिए। तीन से चार गुना तक हम इसमें मिक्स कर सकते हैं पानी। तो अभी ये स्ट्रॉन्ग भी था काफ़ी, तीन चार से पाँच दिन मैंने इसको रखा था, तो तीन चार गुना पानी हम इसमें मिला सकते हैं। और ये जो बचे हुए हैं इनको आप अगर कंपोस्ट बना रहे हैं तो उसमें डाल दीजिए या फिर आप इनको फेंक दीजिए, इनको दोबारा इस्तेमाल मत कीजिए। दोबारा ये यूज़ नहीं करने चाहिए, इनमें फंगस लग जाती है अगर दोबारा हमने यूज़ किया तो। तो बस हमारा fertilizer देखिए तैयार है। अब थोड़ा-थोड़ा अपने प्लांट्स में हम दे देंगे सभी में। तो बस घर पे ये हमारा एक टॉनिक तैयार हो गया जो बहुत ही बढ़िया है पौधों के लिए। और वैसे भी ये चीज़ें ऐसी हैं जो हम फेंकने ही वाले होते हैं और इनको इस्तेमाल करके हमारे पौधों को अच्छा खाना कुछ मिल जाए तो ये बहुत ही बढ़िया बात होती है और इससे बहुत ही संतुष्टि मिलती है। जब हम इस तरह से अपने पौधों को बड़ा करते हैं बिना किसी दवाई, केमिकल, बिना किसी हानिकारक चीज़ के, तो उसकी बात ही अलग होती है और पौधे भी अलग ही खुश रहते हैं, वो हरे भरे रहते हैं, फूलों से भरे हुए रहते हैं, उनको देखकर बड़ा अच्छा लगता है। दोस्तों ये fertilizer आप इंडोर प्लांट्स में भी इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन इंडोर प्लांट्स में दो महीने से पहले इसको इस्तेमाल ना करें। इंडोर प्लांट्स में वैसे भी दो महीने से पहले खाद देने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, तो आप उसमें दीजिए तो डेढ़ दो महीने में एक बार कभी दे सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से आप अपने घर पर fertilizer बनाकर अपने प्लांट्स को दे सकते हैं। आपको कैसा लगा आज का वीडियो ज़रूर बताइए। अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much, bye, जय सिया राम।